hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल medical info में। मैं आप सभी का दोस्त Shivam saini. दोस्तों, यदि आपके पेनिस में तनाव नहीं रहता है, आपके पेनिस में ढीलापन रहता है, तो ये video आपके लिए काफ़ी खास होने वाली है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Himalaya company के himcolin gel के बारे में। दोस्तों, इसका यूज क्या होता है और इसे किस प्रकार प्रयोग किया जाता है, और दोस्तों इसमें इंग्रेडिएंट्स क्या क्या मिले हुए हैं, और दोस्तों इसका मार्केट में प्राइस कितना है, और दोस्तों हिमकोलिन से रिलेटेड कुछ सुझावों के बारे में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको चाहिए तो बने रहिए हमारे video के लास्ट तक। और दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी नई नई video आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, चलिए समय वेस्ट न करते हुए हम video को शुरू करते हैं। दोस्तों, हम सबसे पहले बात करते हैं himcolin gel के मैन्युफैक्चरिंग के बारे में। दोस्तों, इसका निर्माण किस कंपनी द्वारा किया जाता है? दोस्तों, इसका निर्माण की बात की जाए तो Himalaya ड्रग्स कंपनी द्वारा इसका निर्माण किया जाता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं himcolin gel के इंग्रेडिएंट्स के बारे में। दोस्तों, इसमें क्या-क्या मिला हुआ होता है। दोस्तों, इसके इंग्रेडिएंट्स की बात की जाए तो ज्योतिषमती, लता कस्तूरी, वायदा, निर्गुंडी, जातिफलम, पासा, जातिपत्री, लौंगा और तजा आदि तत्व इसमें मिले हुए होते हैं। दोस्तों, बात करते हैं himcolin gel के मार्केट प्राइस के बारे में। दोस्तों, ये आपको मार्केट में कितने रुपए का मिल जाता है? दोस्तों, इसके मार्केट प्राइस की बात की जाए तो ये आपको मार्केट में डेढ़ सौ रुपये से एक सौ सत्तर रुपये के बीच में तीस ग्राम की ट्यूब मिलती है। दोस्तों, बात करते हैं himcolin gel के यूज के बारे में। दोस्तों, इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है? दोस्तों, इसके यूज की बात की जाए तो इसका जो मुख्य रूप से उपयोग किया जाता है वो पेनिस के ढीलापन में किया जाता है। दोस्तों, पेनिस के ढीलापन को हम इलेक्ट्राइल डिसफंक्शन ही बोलते हैं। दोस्तों, इलेक्ट्राइल डिसफंक्शन जो है वो मनुष्य को कई कारणों से होता है। जैसे कि दोस्तों, यदि आप किशोरावस्था में बहुत ज़्यादा हस्तमैथुन करते हैं, या फिर आपको बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है, या आपका शरीर बहुत ज़्यादा वीक है, तो उस कंडीशन में आपको इलेक्ट्राइल डिसफंक्शन होने की संभावना बढ़ जाती है। और दोस्तों, इसका उपयोग नपुंसकता, कामेच्छा में कमी आने पर आदि कंडीशन में हम इसका उपयोग करते हैं। दोस्तों, बात करते हैं himcolin gel के प्रयोग के बारे में। दोस्तों, इसका प्रयोग किस प्रकार करना चाहिए? दोस्तों, himcolin gel की कुछ मात्रा अपनी उंगलियों में लेकर के अपने पेनिस में तीन से तीन से चार मिनट तक मालिश करनी चाहिए। फिर दोस्तों, अपने हाथों को अच्छी तरीके से धो लेना चाहिए। और दोस्तों, अपने पार्टनर के पास जाने से एक घंटा पहले या फिर आधा घंटे पहले हमें अपने पेनिस में हिमकोलिन लगा लेना चाहिए। और दोस्तों, अपने पार्टनर के पास जाने से पहले हमें हिमकोलिन को अच्छे तरीके से अपने पेनिस से धो लेना चाहिए। दोस्तों, बात करते हैं himcolin gel जो है वो काम किस प्रकार करता है। दोस्तों, जो himcolin gel है वो पेनिस के रक्त नलिकाओं में रक्त का प्रवाह बढ़ा देता है, जिससे हमारी सेक्सुअल एक्टिविटी बढ़ जाती है। दोस्तों, बात करते हैं himcolin gel के कुछ साइड इफेक्ट के बारे में। तो वैसे तो एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, फिर भी दोस्तों इसके कुछ साइड इफेक्ट होते हैं। जैसे कि दोस्तों, हमें himcolin gel का प्रयोग अपने पेनिस के सिर वाले हिस्से में यानी कि आगे वाले हिस्सों में नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इससे आपके पेनिस में जो है जलन हो सकती है। और दोस्तों इसका ज़्यादा उपयोग करने से हमारे पेनिस में दाने, एलर्जी देखने को मिलती है। तो दोस्तों अगर ये साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलते हैं तो आप अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करें। दोस्तों अब हम बात करते हैं himcolin gel से रिलेटेड कुछ सुझावों के बारे में। दोस्तों himcolin gel को अपने पार्टनर के पास जाने से आधा घंटा पहले या फिर एक घंटा पहले लगा लेना चाहिए। और दोस्तों संबंध बनाने से पहले हमें अपने पेनिस से हिमकोलिन को धो देना चाहिए, यानी कि हाँ उसे धुल देना चाहिए। और दोस्तों himcolin gel का उपयोग जो है वो हमें अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए, जिससे आपके पेनिस में दाने या फिर एलर्जी की समस्या देखने को मिलती है। दोस्तों अब हम बात करते हैं himcolin gel से रिलेटेड कुछ सवालों के बारे में। दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या himcolin gel का उपयोग बच्चों में करा सकते हैं? तो himcolin gel का उपयोग बच्चों में नहीं करना चाहिए। दोस्तों यदि आप एडल्ट हो चुके हैं तो आप himcolin gel का उपयोग कर सकते हैं। और दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या himcolin gel हम शराब के साथ उपयोग कर सकते हैं? तो दोस्तों himcolin gel जो है वो शराब के साथ सुरक्षित है। फिर भी दोस्तों इसका उपयोग शराब के साथ करने से पहले आप अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करें। और दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या himcolin gel लत बन सकता है? तो दोस्तों himcolin gel की लत नहीं लगती है। और दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या himcolin gel हम ड्राइविंग करते समय या कोई मशीन चलाते समय कर सकते हैं? तो दोस्तों himcolin gel का उपयोग जो है हमें ड्राइविंग करते समय या कोई मशीन चलाते समय हिमकोलिन का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ लोगों का सवाल होता है, हमें कितने दिनों तक himcolin gel का उपयोग करना चाहिए? तो दोस्तों एक से दो महीने तक यदि आप himcolin gel का उपयोग करते हैं तो दोस्तों आपका पेनिस का ढीलापन यानी कि इलेक्ट्राइल डिसफंक्शन खत्म हो जाता है। तो दोस्तों अगर ये video आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक कीजिए, comment कीजिए तथा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। और himcolin gel से रिलेटेड यदि आपके कोई सवाल हैं वो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।